बड़कोवर आसी पहुंच उची चाजी देसरों जुबबर्गों को संबोधितों करवे प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी दिनों दोस्ता तिरी स्रे जहां समयों रखा जैतला जे डिजिटाल समार होरे संबोधन करवे मोदी स्केल इंडिया मिसन रो छो बरसरा स्मुती जोड़कर हमें नए सिरे से स्कील इंडिया मिशन को गति देनी ही है साथ्यों जब कोई समाज स्कील को महत्व देता है तो समाज की अब स्किलिंग भी होती है उन्नती भी होती है दुनिया इस बात को बख हुई जानती भी है लेकिन भारत की सोच इससे भी दो कदम आगे की नहीं है है हमारे पुर्वजों ने कि स्कील्स को महत्व देने के साथ है उन्हों ने इसे सेलिप्रेट किया है स्कील्स को समाच्य उल्लास का हिस्सा ना दिया है अब देखिए हम विज्या दस्वी को सब्स्त्रपुजन करते हैं अक्षै फृतिया को किसान फसल की पुर्शी यंत्रों की पूजा करते हैं भगवाण बिश्वप्यमा की पूजा तो हमारे देश में हर्द वो ये कि हम इस समय अपनी आज़्ादी के 75 वर्ष का पर्व मना रहे हैं 21 वी सदी में पैदा हुए आज के युवाण भारत की विकास यात्रा को आज़्ादी के 100 वर्ष तक आगे बढ़ाने वाले हैं इसलिए नई पीडी के युवाओं का स्किल डेवलेप्मेंट एक राष्ट्रिय जरुरत हैं आत्म निरभर भारत का बहुत बड़ा आधार है बीते छे वर्षों में जो आधार बना जो नए संस्थान बने उसकी पूरी ताकत जोड़कर हमें नए सिरे से स्कील इंडिया मिशन को गति देनी ही है साथियों जब कोई समाज स्कील को महत्व देता है तो समाज की अप्स्किलिंग भी होती है उन्नती भी होती है दुनिया इस बात को बखवी जानती भी है लेकिन भारत की सोच इससे भी दो कदम आगे की रही है हमारे पुर्वजों ने स्कील्स को महत्व देने के साथ ही उन्होंने इसे सलिप्रेट किया स्कील्स को समाज के उल्लास का हिस्सा बना दिया आप देखिए हम विजिया दस्वी को सस्त्रपुजन करते हैं अक्षय तृतिया को किसाम फसल की कुशी यंत्रों की पूजा करते हैं भगवान विश्व कर्मा की पूजा तो हमारे देश में हर स्कील हर सिल्फ से जुड़े लोगों के लिए बहुत बड़ा परवरहा है हमारे हां सास्त्रों में निर्देश दिया गया है विवाह दिशू यग्यशू ग्रह आराम विधायके सर्व करमसू संपुज्यो विश्व कर्मा इती सुर्तम अर्थात विवाहो ग्रह प्रवेशो या कोई और यग्यकार्या सामाजिक कार्य हो इसमें भगवान विश्व कर्मा की पूजा उनका सम्मान जरूर किया जाना चाहिए विश्व कर्मा की पूजा यानि समाज जीवन में अलग-अलग रचनात्वक कार्य करने वाले हमारे विश्व कर्माओं का सम्मान स्कील का सम्मान लकड़ी के कारीगर मेटर्स का काम करने वाले सफाई कर्मी बगेच्य की सुन्दरता बढ़ाने वाले माली मिट्टी के बरतन बनाने वाले कुमार हाथ से कपड़ा बुनने वाले बुनकर साथी ऐसे कितने ही लोग हैं जीने हमारी परंपरा ने विशय सन्मान दिया है महा भारत के भी एक स्लोग में कहा गया है विश्व कर्मा नमस्तेस्तु विश्वात्मा विश्व संभव अर्थात जिनके कारण विश्व में सबकुछ संभव होता है उस विश्व कर्मा को नमस्तेस्तु विश्व कर्मा को विश्व कर्मा कहा ही इसलिए जाता है क्योंकि उनके काम के बिना स्किल्ज के बिना समाज का अस्तित्व ही असंभव है लेकिन दुर्भाग्य से गुलामी के लंबे कालखंड में स्किल्ड डेवलप्मेंट की विवस्ता हमारे सोशल सिस्टिम में हमारे एजुकेशन सिस्टिम में दीरे धीरे कमजोर पड़ती गई साथियों एजुकेशन अगर हमें ये जानकारी देती है कि हमें क्या करना है तो स्किल हमें सिखाती है कि वो काम वास्विक स्वरुप में कैसे होगा देश का स्किल इंडिया मिशन इसी सच्चाई इसी जरुरत के साथ कदम से कदम मिलाने का अभ्यान है मुझे खुसी है कि प्रधान मंत्री काउशल विकास योजना के माध्यम से अब तक सवा करोड से अधिक युवाओं को ट्रेनिंग दी जा चुकी है साथियों मैं एक और वाक्य के बारे में आपको बताना चाहता हूँ एक बार स्किल डेवलप्मेंट को लेकर काम कर रहे कुछ अफसर मुझे मिले मैंने उनसे कहा कि आप इस दिशा में इतना काम कर रहे हैं क्यों आप ऐसे स्किल्स की एक लिस्ट बनाएगे जिनकी हम अपने जीवन में सेवाएं लेते हैं आपको हैरारी होगी जब उन्होंने सरसरी नजर से लिस्टिंग की तो ऐसी 900 से जादा स्किल निकली जिनकी हमें अपनी आवश्यक्ताओं के लिए जरूरत होती हैं आप अंदाजा लगा सकते हैं कि स्किल्ड डेवलप्मेंट का काम कितना बड़ा है आज ये जरूरी है कि लर्निंग आपकी अर्निंग के साथ ही रुके नहीं आज दुनिया में स्किल्स की इतनी डिमांड है कि जो स्किल्ड होगा वही गुरो करेगा ये बात व्यक्तियों पर भी लागू होती है और देश पर भी लागू होती है दुनिया के लिए एक स्मार्ट और स्किल्न मेंट पावर स्वालूशन्स भारत दे सके ये हमारे नवजवानों की स्किलिंग स्ट्रेटरजी के मुल में होना चाहिए इसको देखते हुए ग्लोबल स्किल गैप की मैपिंग जो की चीज आ रही है वो प्रसंसली एक अदम है इसलिए हमारे युवाओं के लिए स्किलिंग, री स्किलिंग और अप्स्किलिंग का मिशन अनवरत चलते रहना चाहिए बड़े बड़े एक्सपर्ट्स आज अनुमाल लगा रहे हैं कि जिस तरह तेजी से टेकनोलोजी बदल रही है आने वाले तीन-चार वर्सों में बहुत बड़ी संख्या में लोगों को री स्किलिंग की जरुवत पड़ेगी इसके लिए भी हमें देश को तयार करना होगा और कोरोना काल में ही हम सबने स्किल्स और स्किल्स वर्कपोर्स की एहमियत को बहुत करिब से देखा है महसूस किया है देश को कोरोना से इतनी प्रभावी लड़ाई लड़ सका तो इसमें भी हमारी स्किल्स वर्कपोर्स का बहुत बड़ा योगदान है साथियों बाबा साब अंबेड कर रहे हैं युवाओं की कमजोर वर्क की स्किलिंग पर बहुत जोर दिया था आज स्किल्ड इंडिया के जरिये देश बाबा साब के इस दुरदर्शी स्वपन को पूरा करने के लिए भर्षक प्रयास कर रहा है उदहान के तौर पर आदिवासी समाज के लिए देश ने गोइंग ऑनलाइन एज लीडर्स यानि गोल प्रोग्रेम शुरू किया है यह प्रोग्रेम पारंपारिक स्किल्ड के ख्षेत्रों जैसे कि आर्ट हो कल्चर हो हैंडिकाप्ट हो टेक्स्ट्राइल हो इन में आदिवासी भाई बहनों की डिजिटल डिट्रेसी और स्किल्ड में मदद करेगा उनमें एंट्रेप्रेनर से ब्यवलप करेगा इसी तरह बनधन योजना के भी आज आदिवासी समाज को नए अवसरों से जोडने का एक प्रभावी माध्यम बन रही है हमें आने वाले समय में इस तरह के अभ्यानों को और ज्यादा व्यापक बनाना है स्कील के जरिये खुद को और देश को आत्मंदिर भर बनाना है इनी शुब कामराओं के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद साथी भारत की अध्योगी प्रवती और निरंद बदलते परिवेश को नहां में रखकर अंगे कोशन की आरेकरम भी प्रस्तुर किये हैं जिसके तहर भारत के विभिन्दक शेत्रों में स्केल च्रीनिक को स्पीड, क्वालिटी और कपासिटी पताम की गई विभिन्दक शेत्रों में आईजी आई केद्रों का दिर्मान किया गया जिन में गुल 360 प्रणालियों में लगभग 27 लाख युगा प्रशी शंटाफ कर रही हैं कर देश की असंगठत कारे बारिस थे दिए पारणपने कोशब या अनौप चाहिक होद कर लिए जैसे हग कर रहा है बढ़ाई प्लंबर पत्थर की नकाशी आदिशामिन है यानि रेकिनिशन और प्राय लर्निंग के अतरब आप चाहिक रूप से अरजित हुए और शर्ले का कावधान है जिससे असंगठत क्षेत्र को संगठत अर्थ विवस्था में बना जा सकी है कि इसके अलावा जेलों में बुलिस्टेशन में ट्राइब्स को ट्रांसजेंडर्स और विशेश त्राफसत संबदायों को उनकी लोकेशन पर जाकर ट्रेनीं दी जाती है कि इसी पहल में 18 जूल 2020 के तिन पुदान कुंत्री नरेव मोदी जी ने स्पेशल प्रोजेक्ट्स के अंतरगर कोवेट फ्रंट लाइन वॉर्यर्स प्रोग्राम की शुगवात की इसका उदेश्चित कोवेट 19 की चुनौतियों से बेहदर धंसे निवटने के लिए आवश्यक सेवाओं से संबंधित और प्रासंग इंधों में एक लाग से अधि प्रतेशों में 233 JSS सब्री अर्णू से कामेट रहे हैं और पिछले तीम वर्षों में 9 लाग से अधिक लाभाव भी प्रशिक्षित हो चुके हैं आज 75 नए संस्थान इस इवो सिस्टम में जुड़ने जा रहे हैं भारत आज एक वैश्विक आर्थ ववस्था के हूप में विक्सित हो रहा है इसे ध्यां में रखते हुए युवां को माजार की मांग के अनुसार प्रशिक्षित करने की वाप उन्हें ऑन्द जॉब स्क और उद्यम शीरता मत्राले ने अपनी तरह की पहली दोगरी व्यवसाइद शिक्षा कारिक्रम डिग्री अप्रेंटिशिप शुरूखी है जिसमें अप्रेंटिशिप और जॉब ट्रेलिम संवलित है भारत के कई युवाओं में से देख सत्या है सत्या इस नैशनल अप्र प्रेंटिशिप प्रमोशन स्कीम का लाव लेकर कॉर्पोरेशन बैंक में बैंकिंग की सेवाओं को समझा मर अपनी ही गाओं में बैंक मित्र की सेवाइं देख आप मुंदे घर्दा को एक नया चेहरा दिया इस प्रशिक्षन प्रणाली की सब्लता के लिए एरस दीसी एक अब देखुतेले स्केल इंडिया समारहो उस्षब्र सिदासलक को दुस्य प्रदानमंत्री नरेंद्रमोदी अभीवास नोरोखुतेले अब देखुतेले